नमस्कार दोस्तों, jassi tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। उम्मीद करता हूँ सोमवार का दिन आपका अच्छा गया होगा। वैसे भी आप लोगों को मालूम है कि हमने पहले ही चेतावनी दे दी थी कि क्या हो सकता है। अगर मैं जरा बात करूँ सिर्फ थंबनेल थंबनेल पर ही क्या लिखा गया था कि कहीं आप भी मंडे के लिए ट्रेड होल्ड करके तो नहीं गए हैं। Bank Nifty Nifty Monday eight January two zero two four, क्या मार्केट है गिरने को तैयार, हो जाओ सावधान। तो एक दो लोगों ने कहा था कि क्या सर मार्केट गिर जाएगी, तो भाई मैंने कहा था लेवल टू लेवल काम कीजिएगा, लेवल टू लेवल पे काम किया होगा तो बहुत अच्छा पैसा बना होगा। चलिए सबसे पहले देखेंगे हम बैंक निफ्टी को, फिर निफ्टी को, फिर निफ्टी, फिन निफ्टी को। फिन निफ्टी की याद रखिएगा कि 9 जनवरी को एक्सपायरी भी है, यानी कि कल के दिन एक्सपायरी भी है, उस पर भी करेंगे चर्चा। आइए सबसे पहले बैंक निफ्टी पर देख लेते हैं। बैंक निफ्टी पर बिल्कुल क्लियर व्यू था कि 48, 380, 381 के ऊपर ही हम लोग बाय में आएंगे। और आज सुबह अगर आपको याद हो तो मैंने बिल्कुल क्लियर अपने व्हाट्सएप फ्रेंड्स ग्रुप में भी कहा था कि जब तक हम 48 180 के ऊपर नहीं जाते हैं, क्या कहा था, 48 180 के ऊपर नहीं जाते हैं तब तक हम बाय साइड में नहीं जाएंगे। और हाई ही 48 154 का था, तो मतलब बाय साइड में जाने का कोई मतलब ही नहीं था। 47,990 का लेवल आपको पहले ही पता है कि अगर ये टूट जाता है तो सीधा-सीधा 47,850 का रास्ता खुल जाता है। आप देख सकते हैं वो टूटा और 47,850 का रास्ता आपको किस तरह से मिला। 47,850 पर आपको लगभग लगभग एक घंटा इसने स्ट्रगल किया उसको बचाने के लिए, और जब वो भी टूटा तो नेक्स्ट लेवल था हमारा 47,724 और 47,720, 724 भी आपको भली भांति मिलता रहा। और अगर आप देखोगे लगभग लगभग दो सवा दो बजे तक आपको 47,720, 724 ही लो था। उसके बाद लेकिन आपको पता है सेटअप तो सेटअप है, सेटअप ने बोल दिया था कि भाई अब नीचे को और आ सकता है। 47,724 टूटा तो 47,500 भी टूट गया, 47,387 तक का लो लगा, और ना सिर्फ 47,387 का लो लगा, अच्छी खासी मार पड़ी और 47,450 पर हुई है क्लोजिंग आज बैंक निफ्टी की। दोस्तों अगर बैंक निफ्टी को देखेंगे हम तो एक स्टॉक अभी भी एडवांसेस में क्लोज हुआ है, कमाल है, एयू बैंक पर। क्या बहुत बड़ा स्टॉक का वेटेज है? बिल्कुल भी नहीं, बहुत छोटा वेटेज है। और दोस्तों मैंने कल कुछ कहा था, आज मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी थी और कहा था फेडरल बैंक पे और बंधन बैंक पे कि भाई अगर आप मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी में काम करना चाहते हैं तो ध्यान दीजिएगा बंधन बैंक पे और फेडरल बैंक पे। बंधन बैंक में तो आज 8-9% के करीब गिरावट अच्छी खासी पिटाई हुई है, 7.77% लो पे नीचे क्लोज हुआ है। वहीं बैंक ऑफ बड़ौदा भी आज लगभग चार साढ़े चार परसेंट पिटा है, पिटा है फेडरल बैंक भी, पीएनबी भी और एसबीआईएन भी। तो अगर आप देखेंगे मोटा मोटा सभी के सभी बैंक्स पिटे हैं, लेकिन पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो हैं जैसे कि पीएनबी, एसबीआईएन और बैंक ऑफ बड़ौदा, इनकी पिटाई ने आज बैंक निफ्टी को गिराने में ज्यादा योगदान अपना दिया है। बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी की। निफ्टी फिफ्टी में क्या बात हुई थी कि 21,750 के ऊपर जब तक हम नहीं जाएंगे बाय साइड पे हम नहीं आएंगे। और दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूं कि बाय साइड में हमको कब आना है, सवा दस बजे के बाद, सवा दस से पहले कभी भी बाय साइड में हम नहीं आते हैं निफ्टी में। तो अगर आप देखेंगे तो इक्कीस सात सौ पचास के आसपास ओपनिंग जरूर हुई, लेकिन आप देख सकते हैं इक्कीस सात सौ पचास दोबारा उसके बाद टेस्ट भी नहीं हुआ, फर्स्ट फाइव टेन मिनट्स के बाद दोबारा टेस्ट भी नहीं हुआ। और फिर इक्कीस छह सौ जब टूटे, इक्कीस छह सौ तीस जब टूटेगा तो इक्कीस छह सौ आएगा, वो भी आपको भली भांति आता हुआ दिखा। Twenty one six thirty टूटा, ट्वेंटी वन फाइव सेवेंटी थ्री आएगा, वहां पे सपोर्ट लेंगे। और दोस्तों आज तो आपने कमाल ही देख लिया, इक्कीस पांच सौ भी आज टूटा, इक्कीस चार सौ बानवे तक के लेवल्स आपको देखने को, इक्कीस चार सौ बानवे तक के, माफ कीजिएगा, twenty one thousand four ninety two तक के लेवल्स आपको देखने को प्राप्त हुए हैं। और twenty one thousand five hundred thirteen पर हुई है निफ्टी फिफ्टी की क्लोजिंग। तो कैसा है हमारा सेटअप ये जरूर बताइएगा, कैसे रहे लेवल्स ये भी जरूर कमेंट्स में बताइएगा। चलिए दोस्तों आप देख लेते हैं कि निफ्टी में आज बारह स्टॉक्स एडवांसेस में, अड़तीस स्टॉक्स डिक्लाइंस में। अदानी पोर्ट्स दो परसेंट तेज था, ओएनजीसी तेज था, एनटीपीसी, सन फार्मा और तेज था हीरो मोटो कॉर्प। लेकिन यूपीएल में सबसे ज्यादा पिटाई हुई, एसबीआई लाइफ भी पिटा है, एसबीआईएन, एम एंड एम और टेक महिंद्रा भी पिट ही रहे थे। अब दोस्तों एक बार को हम लोग बात करेंगे कि फिन निफ्टी पर जो हमारी बातचीत हुई थी वो क्या हुई थी। सिर्फ लेवल्स पे बात करूंगा और बात करूंगा मिड कैप निफ्टी पर भी कि क्या लेवल्स थे। अब ये देखिए कि फिन निफ्टी पर क्या बातचीत हुई थी। फिन निफ्टी पर हमारी बातचीत हुई थी twenty one six hundred two के ऊपर ही बाय में आएंगे। आप हाई देखिए twenty one five five four का है, तो यानी बाय साइड का आने का तो कोई मतलब था ही नहीं। उसके बाद इक्कीस तीन सौ अस्सी टूटेगा, इक्कीस तीन सौ अस्सी टूटा है दो बजे के बाद, इक्कीस तीन सौ अस्सी टूटेगा तो twenty one three thirty nine three forty के लेवल्स आएंगे, और वो भी टूटा तो इक्कीस दो सौ सत्तर नब्बे के आसपास आ सकते हैं। और आज आपको लो लगाया ट्वेंटी वन टू सेवेंटी तक का, इक्कीस दो सौ सत्तर तक का लो लगाया। तो फिन निफ्टी में भी बहुत अच्छा पैसा बनाने को आपको मिला है। निफ्टी मिड कैप जिसकी की आज थी एक्सपायरी, निफ्टी मिड सिलेक्ट, ये रहे उसके लेवल्स हमारे। आपको बिल्कुल क्लियर बोला था कि जब तक दस छह सौ के ऊपर नहीं जाएगा, टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के ऊपर नहीं जाएगा, दस छह सौ, छह सौ पांच के ऊपर नहीं जाएगा, हम बाय साइड के बारे में सोचेंगे भी नहीं। और अगर ten thousand four double eight टूट गया, जो कि ग्यारह बजे टूटा, तो दस चार सौ पचास का एक लेवल आ सकता है। आप देख सकते हैं दस चार सौ अठासी के बाद दस चार सौ पचास पे सपोर्ट लेने की इसने भरकस कोशिश कोशिश की है, भरसक कोशिश की है और उसके बाद आपको ये 10,430 का लो लगाया है। और मोटा मोटा इसने किसी को यहाँ से अगर कुछ किसी ने पैसा बनाया हो बना लिया हो, लेकिन 11 बजे के बाद तो इसने किसी को भी पैसा बनाने का मौका दिया हो मुझे नहीं लगता है। तो ये क्या होता है, एक्सपायरी डे की ऐसी ही ट्रेडिंग होती है। अब सबसे पहले हमको बातचीत करनी है कि बैंक निफ्टी, निफ्टी, सबसे पहले चलिए बात करेंगे बैंक निफ्टी पर, उसके बाद जाकर बात करेंगे निफ्टी पर, फिर फिन निफ्टी के एक्सपायरी पर बात करेंगे और फिर देखेंगे उसकी OPTION CHAIN भी। OPTION CHAIN किसकी? OPTION CHAIN हमको देखनी है फिन निफ्टी की, क्योंकि फिन निफ्टी की है कल एक्सपायरी। तो 8 जनवरी 2024 के जो लेवल्स हैं उनको मैं कर दे, दे देता हूं विराम। अब बात कर लेते हैं कि कहां से हमको बाय साइड पे आना है बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में हम 48,450 के नीचे क्लोज हो रहे हैं दोस्तों। जब तक हम अब 48,605 के ऊपर नहीं जाएंगे तब तक हम बाय साइड के बारे में सोचेंगे भी नहीं। 48,605 के बाद ही हम लोग अपसाइड के बारे में सोचेंगे। 48,605 के ऊपर, अड़तालीस छह सौ, छह सौ पांच के ऊपर हम बाय साइड के बारे में सोचेंगे। उसके बाद जो हमारा लेवल आएगा वो क्या आएगा, वो हमारा लेवल आएगा फोर्टी, माफ, माफ कीजिएगा, forty seven six zero five, forty seven seven forty seven और फोर्टी सेवन सेवन फोर्टी सेवन के बाद जो हमारा नेक्स्ट लेवल आ सकता है वो आ सकता है बिल्कुल 100 पॉइंट का ही आ रहा है, forty seven eight, forty six, forty seven. और अगर सैंतालीस आठ सौ छियालीस हमारा पार हुआ तो उसके बाद हम सैंतालीस नौ सौ नब्बे, फोर्टी सेवन नाइन नाइन्टी और फोर्टी सेवन नाइन नाइन्टी भी अगर ब्रीच होता है तो ये याद रखिएगा 48,157 तक के लेवल्स हमको अपसाइड में देखने को मिल सकते हैं। अब जरा एक चीज और ध्यान से देखिएगा दोस्तों कि वन डे के चार्ट पे अगर मैं जाता हूं, अगर मैं वन डे के चार्ट पे जाता हूं, वन डे के चार्ट पे हमको क्या देखने को मिल रहा है? वन डे के चार्ट पे हमको मिल रहा है कि हमने फ्राइडे का जो लो था वो तोड़ दिया है। फ्राइडे का ना सिर्फ लो तोड़ा है, उसके बाद अगर हम नाइन डेमा देखें तो नाइन डेमा भी हमारा टूट चुका है। ना सिर्फ नाइन डेमा टूटा है बैंक निफ्टी पर, हमारी क्लोजिंग ट्वेंटी डेमा के भी नीचे आई है। अब आप कहेंगे कि ट्वेंटी डेमा कहाँ पर स्थित है? ट्वेंटी डेमा स्थित है forty seven five hundred seventeen। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं कि हम ट्वेंटी डेमा के ऊपर जाए तभी एकदम बाई साइड में नहीं आएंगे, क्योंकि फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड पे अब कॉल राइटिंग भी होनी शुरू हो चुकी है। तो हम सैंतालीस छह सौ, छह सौ पांच के ऊपर ही जब तक नहीं जाता तब तक बाय साइड के बारे में नहीं सोच रहे हैं बैंक निफ्टी को। हमारे लेवल्स क्या हैं, आइए एक बार को देख लेते हैं। हमने अपसाइड के लेवल्स तो अभी आपके सामने लगाए ही हैं, अब लगा लेते हैं हम डाउन साइड के लेवल्स भी।
डाउन साइड के लेवल्स हम लोग कहाँ से करेंगे सेल? देखिए 47,387 का लो है, 47,387, 47,387 के नीचे ही हम लोग सेल साइड के बारे में सोचना स्टार्ट करेंगे। अगर 47,387 कट जाता है तो आप समझ लीजिएगा कि वहाँ से एक बार को सेल का ट्रेड बनता है। 47,387 के बाद हमको जो लेवल देखने को मिलता है वो क्या लेवल देखने को मिलता है? वो मिलता है 47,230, 231 का। और अगर 47,230, 231 भी टूट जाता है then my dear friends we might be able to see somewhere around here, that is 47,100 तक के लेवल्स भी हमको देखने को प्राप्त हो सकते हैं। ये बात हुई आपकी बैंक निफ्टी के लेवल्स की। आइए अब देखते हैं निफ्टी 50 के लेवल्स, उसके बाद चलेंगे फिन निफ्टी की ओर। निफ्टी 50 के जब हम लेवल्स देखते हैं तो निफ्टी 50 को मैं सबसे पहले इसके जो लेवल्स हमने ऑलरेडी पुराने हैं उनको रिमूव कर देते हैं और वन डे के चार्ट पर चलते हैं निफ्टी 50 में। जब हम वन डे के चार्ट पर चलते हैं निफ्टी 50 में तो आपको पता चलता है कि निफ्टी 50 में आज पिछले 4 दिन का लो कट गया है। थर्सडे के बाद आज इतना नीचे हम पहली बार आए हैं। माफ कीजिएगा, थर्सडे नहीं, वेडनेसडे, पिछले वेडनेसडे के Wednesday, even to to be very frank, 27 दिसंबर के बाद 27 दिसंबर के लेवल्स पे हम दोबारा आके बैठ गए हैं इक्कीस पाँच सौ, इक्कीस पाँच सौ तेरह। तो 27 दिसंबर से आज 8 जनवरी, तो वहाँ पर सेम सिचुएशन में हम लोग आज क्लोज हुए हैं। तो क्या 9 डे मा टूट चुका है? जी हाँ, 9 डे मा टूट चुका है। 20 डे मा अब कहाँ पर स्थित है? देखिए, अगर 20 डे मा की बात करेंगे तो 21 350, 352 अब हमारे लिए मेन सपोर्ट होगा। क्यों? 21 350, 352 पर 20 डे मा हमारा स्थित है, जो कि बहुत अच्छा बाउंस का काम कर सकता है। तो दोस्तों एक बार को लेवल्स पर बात कर लेते हैं। लेवल्स के लिए हमको 15 मिनट्स का चार्ट पड़ेगा लगाना, और अब हम देखते हैं कि कहाँ से हम लोग अपसाइड के बारे में सोचेंगे और कहाँ से सोचेंगे नीचे के लिए। जब तक हम इक्कीस पाँच सौ साठ क्रॉस नहीं करते, 21,560, 561 क्रॉस नहीं करते, तब तक हम अपसाइड के बारे में नहीं सोचेंगे। 21,560, 561 के बाद जो हमको लेवल आता हुआ दिख सकता है वो दिखेगा ये, विच विल बी 21,588 का लेवल। 21,588 के बाद जो हमारा नेक्स्ट लेवल है that comes out to be somewhere around 21,617, 618 का लेवल। इक्कीस छह सौ सत्रह अठारह के बाद जो हमारा नेक्स्ट लेवल आता है वो आएगा यहाँ, which will be 21,650, 651 का। बट डाउन साइड की जब हम बात करते हैं दोस्तों, डाउन साइड पे अब ये देख लीजिए कि इक्कीस चार सौ बानवे, twenty one thousand four ninety one, four ninety two के नीचे हम लोग आ जाएँगे सीधा सीधा सेल के लेवल्स की ओर। और अगर ऐसा होता है तो उसके बाद हमारे जो लेवल्स आते हैं वो क्या आते हैं, आइए उन पर एक नजर डाल लेते हैं। 21,490, 492 के बाद जो हमारे को लेवल्स देखने को मिल सकते हैं वो हैं 21,466 के, इक्कीस चार सौ छियासठ, इक्कीस चार सौ पैंसठ, छियासठ के। और अगर 21,466 भी टूट गया तो 21,430, 432 तक के लेवल्स हमको देखने को प्राप्त हो सकते हैं। इक्कीस चार सौ बत्तीस तक के लेवल्स प्राप्त हो सकते हैं। और अगर इक्कीस चार सौ बत्तीस भी टूटता है so then we might also be able to see somewhere around yes twenty one three ninety, three ninety six के लेवल्स भी देखने को प्राप्त हो सकते हैं। अब बात करेंगे हम लोग फिन निफ्टी। फिन निफ्टी की कल है एक्सपायरी। बहुत लोगों को ये होगा कि भाई फिन निफ्टी के एक्सपायरी पर जरूर जरूर चर्चा होनी चाहिए, लेकिन अब मैं आजकल आप लोगों को मालूम है फिन निफ्टी पर हर रोज चर्चा हर वीडियो पे कर ही रहा हूं। चलिए देख लेते हैं फिन निफ्टी में, क्यों फिन निफ्टी में अब आजकल भाई काम करने लग गए हैं लोग, तो जरूरी है कि अपने एनालिसिस, एकेडमिक एनालिसिस जरूर जरूर दिए जाएं। फिन निफ्टी में इक्कीस दो सौ सत्तर का लगा है लो, इक्कीस दो सौ सत्तर के नीचे अगर जाता है तो दोस्तों ये समझ लीजिएगा कि उसके बाद 21,270 अगर कटा तो इक्कीस तीन सौ वाला जो कॉल राइटर होगा ना, उसको और ज्यादा ताकत आएगी और हम लोग फिर उस सिनेरियो में twenty one two twenty eight, two two thirty, two twenty eight तक के लेवल्स के लिए जा सकते हैं। और अगर इक्कीस दो सौ अट्ठाईस भी कट गया तो ये समझ लीजिए कि हम लोग इक्कीस एक सौ अट्ठासी तक के लेवल्स को देख सकते हैं। और अगर ये भी कटेगा, 21,188 कट गया, तो ये समझ लीजिए कि हम 21,150 के आसपास, 50, 52 के आसपास एक बार को डाउन साइड पे आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब बात यह है कि अपसाइड के बारे में हम कब सोचेंगे। देखिए अपसाइड के बारे में अब हम तब तक नहीं सोचेंगे जब तक हम 21,000 जी ये 21,360, 367 के ऊपर ना चलना स्टार्ट कर दें। 21,367 के ऊपर चलेंगे तो 21,400 एक हमारे लिए रेजिस्टेंस रहेगा और इक्कीस चार सौ सात तक के लेवल्स हमको देखने को प्राप्त हो सकते हैं। तो यानी कि 21,367, 368 के ऊपर चलना स्टार्ट करेंगे तो 21,400 एंड 21,400 के ऊपर गए तो हम कहीं ना कहीं इस लेवल तक के लेवल्स भी प्राप्त कर सकते हैं, विच इज 21,439, 440 तक के लेवल्स। अब हमको देखनी होगी एक बार की OPTION CHAIN क्या कहती है। 21,292 पर हुई है क्लोजिंग। सबसे बड़ा कॉल राइटर कहाँ बैठा है, इक्कीस तीन सौ पर क्या स्थिति है। इक्कीस तीन सौ पर आप देख सकते हैं कि कॉल राइटिंग जबरदस्त हो चुकी है। नए कॉन्ट्रैक्ट्स अगर देखेंगे तो 70,495 new contracts, new call writing contracts have been written on 21,300। इसका मतलब अगर इक्कीस तीन सौ के नीचे हम कहीं ओपन होते हैं तो इक्कीस तीन सौ वा, वाले जो कॉल राइटर हैं वो और ज्यादा अपनी पकड़ को मजबूत कर लेंगे। और इक्कीस तीन सौ का पुट राइटर जो ऑलरेडी बैकफुट पर है वो पीछे और धकेला जाएगा और यहाँ से उसको अनवाइंडिंग करनी पड़ेगी। उसका मतलब है कि हम सीधा सीधा इक्कीस दो सौ पचास पे भी कोई ऐसी पुट राइटिंग नहीं है, सीधा सीधा हमारे को ट्वेंटी वन टू हंड्रेड तक का लेवल बचाने के लिए मिलेगा। ट्वेंटी वन टू हंड्रेड पर अभी तक के लिए कह सकता हूं कि बहुत अच्छी सपोर्ट बनी हुई है। इसका मतलब है ट्वेंटी वन थ्री हंड्रेड जो है हमारे लिए अभी मेन रेजिस्टेंस है और ट्वेंटी वन टू हंड्रेड अभी हमारे लिए मेन सपोर्ट है। बट अगर ट्वेंटी वन थ्री हंड्रेड टूट जाता है तो एक बार को हम twenty one four hundred, twenty one four fifty तक अपसाइड में जा सकते हैं। But on the other hand if twenty one three hundred से हम नीचे चलना स्टार्ट करते हैं और इक्कीस दो सौ भी टूटा तो इक्कीस एक, एक सौ अस्सी, एक सौ अट्ठासी का तो लेवल है ही, इक्कीस एक सौ पचास तक के लेवल्स भी हमको, ट्वेंटी वन वन फिफ्टी तक के लेवल्स भी हमको देखने को प्राप्त हो सकते हैं फिन निफ्टी में। तो दोस्तों कैसा लगता है हमारा जो एकेडमिक एनालिसिस है, आप जरूर कमेंट में बताइएगा। इसके साथ साथ मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि बहुत लोग वीडियोस देखते हैं, सब्सक्राइब बहुत कम करते हैं, लाइक्स भी बहुत कम आते हैं। क्या इस वीडियो पर मैं लाइक्स की गुजारिश आपसे कर सकता हूं? Can we get the most number of likes on this video? Please, please do like this video, share it with your friends, and if you have not subscribed to this channel, please do subscribe to this channel. I would appreciate more likes on this. शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार एंड कल के लिए मेरी शुभकामनाएं आप सबके साथ है फिन निफ्टी की एक्सपायरी के लिए। शुक्रिया, बाय बाय।